इस वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ इल्तुतमिस की एक्ता बवस्था के बारे में देखिए मैं इल्तुतमिस के बारे में आप सबको पढ़ा चुका हूँ अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो तो सबसे पहले आप जाईए उस वीडियो को देखिए ताकि आपको इल्तुतमिस के बारे में समझ में आख लगे इस वीडियो मैं केवल एक्ता ववस्था की चर्चा करने वाला हूँ इल्तुतमिस के द्वारा भारत में जो एक्ता ववस्था प्रारंब की गई थी उसकी चर्चा मैं इस वीडियो में करूँगा अगर आपको अपने नूट्स बनाने हैं तो description box और comment box में website की लिंक दी गई है तो वहाँ से जाके आप अपने नूट्स तैयार कर सकते हो तो चलिए इस वीडियो की सुरुगात करते हैं और पढ़ते हैं एक्ता ववस्था के बारे में ये है सूचना तो इसे आप जरूपड हैं सबसे पहले बात करते हैं एतिहासिक तठ्थियों की एक्ता ववस्था का जो इतिहास है वो कहां पर मिलता है सुल्तान इल्तुतमिस की द्वारा भारत में सुरू की गई एक्ता ववस्था की संपूर जानकारी सियासत नामगरंथ में मिलती है सियासत नामगरंथ की रचना फार्सी भासा में निजामुल मुल्क अबु हारून बिन अली तूसी की द्वारा की गई थी सियासत नाम गरंथ में इल्तुतमिस के द्वारा भारत में सुरू की गई एक्ता ववस्था की संपूँ जानकारी मिलती है और इस गरंथ के अलावा किसी अन्य गरंथ में एक्ता ववस्था की जानकारी नहीं मिलती है देखो यहां पर क्या कहा गया है वो मैं आपको समझा देता हूँ इल्तुतमस के दवारा भारत में एक्ता ववस्था की सुरूआत की गईती और इसकी जो जानकारी है वो केवल एक ही गरंट में मिलती है और उसका नाम है सियासत नामा और सियासत नामा की रचना फार्ट सी भासा में निजामुल मुल्क अबु हारून बिन अली तूसी के द्वारा की गई थी हलाकि जब मैं आपको इल्तुतमिस के बारे में पढ़ा रहा था तब मैंने इनका सोट में नाम लिखा हुआ था निजामुल मुल्क इतना ही लिखा हुआ था लेकिन इसमें मैंने पूरा नाम लिखा हुआ है तो आपको याद रखना है कि एक्ता ववस्था की जो जानकारी है वो किस गरंत में मिलती है सियासत नामा गरंथ में मिलती है और इसके अलावा किसी भी अन्य गरंथ में एक्ता ववस्था की जानकारी नहीं मिलती है एक्ता ववस्था क्या थी तो अब बात करते हैं एक्ता ववस्था पे एक्ता सब्द अर्वी भासा का है जिसका संबंद भूमी से होता है तो यहां पे आपको समझना है कि ये इकता जो सब्द है वो किसका है? अर्वी भासा का सब्द है और लिसका संबंद किसे एक भूमी से इकता भू राजसु चित्र होता था इल्तुतमस के सासनकाल में मुल्तान से लेकर लखनोती तक के छेतर को कई चोटे-चोटे भागों में बाटा गया था जिन्हें एक्ता के नाम से जाना जाता था सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ एक मैप उससे मैं आपको समझाता हूँ ये जो आप देख रहे हैं ये है इंडिया का मैप इलतत मिस्का जो सामराज फैला हुआ था तो वो इसी चेतर में फैला हुआ था आप यहां से देख सकते हैं ये बंगाल तक ही फैला हुआ था पाकिस्तान के बहुत सारे हिस्तों में फैला हुआ था तो इसी छेतर में कई छोटे छोटे भागों में इसको बाटा गया था उन्हीं भागों को कहा जाता था एक्ता आपको यह यहाँ पर ध्यान रखना है जैसे के अभी हमारे देश को प्रदेसों में बाटा गया है प्रदेसों के बाद जिलों में बाटा गया है तो ठीक उसी तरह ते पहले प्रदेसों में तो नहीं बाटा गया था लेकिन एक्ता में बाटा गया था तो यह आपको यहाँ पर ध्यान रखना है एक्ता को दो स्रेणियों में बभाजित किया गया था यहाँ पर कहने का मतलब है कि एक्ता को दो भागों में बाटा गया था प्रथम स्रेणी की एक्ता में प्रांतों को सामिल किया गया था जिसका एक्तादार प्रांती राजपाल की रूप में अपना कारे करता था जिसमें कानून बबस्ता लगान बसूली सैनिक सेबा को सामिल किया गया था देखो यहाँ पर कहने का मतलब है कि एक्ता को दो भागों में बाटा गया था पहला जो एक्ता होता था जिसले बहुत बड़े छेतर में उसको सामिल किया जाता था और उसका जो एक्तादार होता था वो राज़पाल के रूप में अपना कार्य करता था और उसके जो कार्य थे जिसमें कानून वबस्ता की जिम्मेदारी भी उसी के पाल थी लगान बसूली करना भी उसी के हाथ में था और सैनिक सेवा भी उसी के हाथ में थी तो यह यहाँ पर आपको ध्यान रखना है दुतिय स्रेणी की एक्ता में गाउं को सामिल किया गया था जिसके प्रमुक अधिकारी का कार सैनिक सेबा प्रदान करना होता था देखें दूसरे स्रेणी की जो एक्ता थी उसका जो अधिकारी होता था उसका काम केवल केवल एक ही था सेनिक सेवा प्रदान करना पहले के राजाओं के पास इस्थाई सेना नहीं होती थी कि एकदम से जैसे आज भारा सरगार के पास सेना लेकिन पहले इस तरह की नहीं होती थी पहले जो सेना होती थी करगाों के लोगों को बला लिया जाता था युद्ध के लिए युद्ध खत्म होता था भापस घर पर चले जाते थे इस तरह की सेना होती थी तो जो दो-三ीज तो टेय। रेणी के एकताका जो अधिकारी होता था उसका काम यही था कि गाउं से सेनिकों को एकटा करना, राजा की पास बेजना, जब यूद खतम होया तो बापस उने घर बेजना, बस इतना ही उसका काम होता था समसुद्दीन इल्टुतमिस के द्वारा सुरू की गई एकता ववस्था से सामंत वादी पिर्था का अंत हो गया था तो यहाँ पे आपको समझना है कि इल्थुतमिस की दोरा सुरू की गई थी इत्तववस्था उस से सामंत वादी पिर्था जो थी उसका अंत हो गया था तो यह सामंत वादी पिर्था क्या थी? हला कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि यह हर एक पिरियद में इसका अलग-अलग मतलब था अंग्रेजों की सासनकाल में इसका अलग मतलब था और इल्थुतमिस की सासनकाल में इसका अलग मतलब था उससे पहले और चले जाओ तो उसमें उसका मतलब अलग था सामन्त किसको कहा जाता था सामन्त राजा के जो प्रतिनिधी होते थे उनको सामन्त कहा जाता था वो बड़ा ही कडाई से जन्ता से कर्वसूलते थे जो जन्ता कर्व नहीं देती थी कभी-कभी तो उसके हाथ भी काट लिये जाते थे लेकिन अंग्रेजों के सासनकाल में हाथ तो नहीं काटे गए हैं लेकिन उससे पहले इस तरह की बवस्थाएं चलती थी तो सामन्तवाद की अगर बात करें तो सामन्तवाद एक ऐसा सिस्टम है जिसमें कुरूरता के साथ कर लिया जाता था इस तो तुम इसके सासनकाल की मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि सामन्तवाद की कोई निश्चित परिभासा नहीं है लोग समय के अनुसार इसकी परिभासा को बदलते रहते हैं अगर आधने काल की बात करें कि आज के समय की तो अगर कोई बेक्ती किसी दूसरे को कहता है तुम तो बहुत बड़े सामन्तवादी हो तो यहाँ पर उसका कहने का मतलब यह है कि तुम अपनी एक्छाओं को जबर जस्ती मेरे उपर थोप रहे हो आज की अगर सिचुएशन की बात करें तो क्योंकि आज कल तो राजा साही का जवाना है नहीं तो इसलिए आज की करेंट सिचुएशन के हिसाब से कर कोई एक दूसरे से रड़ाई में कहते नहीं हो तुम तो बहुत सामन्ती किसम के आदमी हो तो इसका मतलब है कि कोई बेक्ती जवर जलती अपनी एक्छाओं को तुमारी उपर थोप रहे उसको सामन्ती कहा जाता है तो यह सामन्त बाद यह हर एक काल में इसका अलग-अलग अर्थ होता था प्राचीन काल में इसका अलग होता था मद्धिकाली में इसका अलग होता था आदुनिक में इसका अलग है और अंग्रेज़ों के सासनकाल में इसका अलग मतलब होता था भारत में एक्ता ववस्था की सुरुवात करने का स्रे सुल्तान इल्टुतमिस को ही प्रदान किया जाता है ये प्रिस्द बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है एक्ता वरस्ता की सुरुवात किस ने की थी? इल्टुतमिश ने की थी ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है समसुद्दीन इल्टुतमिश के सासनकाल में बदाईयो एक्ता का नाम सबसे उपर था यहाँ पर कहने का मतलब है कि इल्टुतमिश का जितना भी सामराजित था उसमें कई एक्ता थे लेकन सभी एक्ताओं में बदाईयो एक्ता का नाम सबसे उपर था यह यहाँ पर ध्यान रखना है आपको क्योंकि इल्टुत्मिस तिल्ली सल्तनत का सासक बनने से पहले बदाईयों का ही एक्तादार या सूविदार था या आपको यहाँ पे इसको बिसी तोर बे याद रखना है समसुद्दीन इल्टुत्मिस का सासन काल 1211 सी 1236 ईसवी के मद्द में था अगर इसकी चर्चा मैंने अपने पिछली वीडियो में भी की थी तो आपको यहाँ पे क्या याद रखना है आपको यहाँ पे जितना यह मैंने हाइलाइट किया हुआ है यह याद रखना है और अगर आपको अपने नोट्स बनाने हैं तो description box और comment box में आपको website की link मिल जाएगी तो वहाँ से जाके आप अपने notes से यार कर सकते हो तो वीडियो समझ में ना आया हो तो आप इसे दुबारा तिबारा जितनी बार चाहे उतनी बार देख सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो like करो, share करो और अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट करके मैं उससे पूछ सकते हूँ